क्लास से 12 तक की सिख्षा फ्री कर दी जाएगी इसका नाम पढ़ो और पढ़ा योजना होगा प्रेंका ने कहा कि कक्षा 1 से 8 तक बच्चों को 500 नौवी से 10 तक के बच्चों को 1000 और 11 से 12 तक के विध्यारतियों को हर महीने 1500 रुपे दिये जाएंगे आपको पट्टे दिलवाए थे याद है कि नहीं याद है किस भावना से दिलवाए इसी भावना से दिलवाए कि ये आपकी जमीन है ये आपका सम्मान है ये आप से जुड़ी हुई बाते हैं और आपको पूरी तरह से की शक्ती आपके खातों में मिलनी चाहिए कongress party की यही परमपरा रही है यही असूल रहे हैं और हम चाहते हैं कि जो संपत्ति है देश की परदेश की आपके जिले की यह संपत्ति आपके हाथों में जाए हम चाहते हैं कि आप मजबूत बने आदिवासियों का जगाने आत्म सम्मा प्रियंका ने पकर लिया धनुश मार आइरन लेडी की पोती ने दादी को याद किया अदमत प्रदेश सरकार पर इलजामों की बारिश शुरू हो गई आप पर जो अत्या चार बरसाए जा रहे हैं उनका अब कोई मुकाबला नहीं है पूरे देश में मध्या प्रदेश उनमें नमबर वाना हो गया है देश में सबसे प्रदेश में सबसे ज़्यादा बच्चियों को यहीं पे मध्यो प्रदेश में यहीं पे गायब हो रही हैं सबसे ज़्यादा बच्चियां देड़ लाख बच्चियां और महिलाएं गायब हो गई हैं इनके राज में हर रोज सत्रा बलातकार होते हैं देखिये यहां की जो परिस्थितिया हैं वो मुश्किल होती चली जा रही है। आपको रोजगार नहीं मिल रहा है। आपको वन पर अधिकार नहीं मिल रहे हैं। यहां पे अत्याचार बढ़ रहे है। सरकार पर तापर थोड हमलों के साथ प्रियंका ने मदबर्देश में एक और गैरेंटी का वादा कर दिया वादा ये कि अगर सूबे में कॉंग्रेस की सरकार आएगी बच्चों को मुफ्त में पढ़ाएगी पहली क्लास से बारवी तक के विद्यार्थियों को हर महीने पैसे भी देगी पहली कक्षा से लेकर बारवी तक स्कूल की शिक्षा निशुल्ख होगी इस योजना का नाम रखा है पढ़ो और पढ़ाओ योजना कि कॉंग्रेस सरकार में जो ये पढ़ो और पढ़ाओ योजना है इसके तहत कक्षा एक से कक्षा आठ तक पात सो रुपे हर महीने मिलेंगे नौ से दस तक हर बच्चे को हर महीने हजार रुपे मिलेंगे और 11 से 12 कक्षा में हर बच्चे को 15 सो रुपे हर महीने मिलेंगे पढ़ो और पढ़ो योजना के साथ ही प्रियंका ने पार्टी के तरफ से की गई पिछली 6 गैरेंटिया भी गिना दी कर्ज माफ बिजली बिल माफ और पुरानी पेंशन योजना की बहाली का वादा भी कर दिया तो किसानों का कर्ज माफ करेंगे 200 यूनिट की बिजली हाफ की जाएगी, बिल हाफ की जाएगी मतलब उसकी बिल आधी आएगी पुराना पेंशन लागू होगा गास के सिलिंडर के लिए जैसे हमने पहले कहा आपको 500 रुपे में आपको सिलिंडर मिलेगा महिलाओं को 1500 रुपे प्रतीमा दिया जाएगा आपके खातों में आएगा बहने पाच होस पावर की सिचाई की बिजली किसानों को मुफ्त मिलेगी विधान सभा चुनाव के रड़ भेरी बजने के बाद पहली बार मद्द प्रदेश के मैदान में कोदी प्रियंका गांधी ने अपने भाई राहूल गांधी के तरह जाती जनगरना का जखर भी छेड़ दिया जाती गरना को इंसाफ की परताल का पैमाना बता दिया कि हम बार-बार कहते हैं कि जाती जनगर्ना होनी चाहिए, इस से पता चलेगा कि कितनी, कि OBC के कितने लोग है, दलित के कितने लोग है, अनुसुचि जनजाती के कितने लोग है इस देश में, तो जब हम कहते हैं कि जाती जनगर्ना करो, हम सिर्फ यह कहने कि भई गिंती करो, ताकि नयाए हो सके लेकिन ये सरकार इतना भी नहीं करना चाहते तो मन्रेगा किस लिए बनाया गया था? आपको मजबूत बनाने के लिए ताकि आपको रोजगार गाउं में मिले ताकि आपको पलायन करना नहीं पड़े आज पलायम बहुत बड़ी समस्या है यहां की भोजन का अधिकार का कानून मिला आपको इससे आपके बच्चों को जो भोजन का अधिकार है वो दिया गया कि सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि आपको भोजन मिलना है पंचायत व्यवस्था को कॉंग्रेस की सरकारों ने मजबूत किया जो पैसा पंचायत को आना चाहिए था वो आया पंचायत में जो निन्ने लेने चाहिए थे तिकि आपके यहां कुछ काम कराना है या कोई समस्या है उसको सुलजाने के लिए वो पंचायत में ही लिया जाए ये कॉंग्रेस की सोच थी अप्रियंक्या जी आई है तो फिर जूट परोसेंगी करदा माफी का जूट पिछली बार बोला गया था दस दिन में माफ देरोजगारी भत्ता देंगे का जूट समर्थन मुल पर बोनस देंगे का जूट कितने जूट हाकिस ये जूट की गारंटी देने आ रही है क्या हाला ब्रश्टा चार का पेसे दो काम लो 50 एकर जमीन है पैसे दो और गरीबी रेखा में नाम लिखा लो सही बात है ये ये आज हालाद ब्रश्टा चार के है आज हमारा किसान बटकता किसान जो कभी खाद के लिए कभी बीच के लिए कभी सही मूल्य के लिए ये केवल किसी पार्टी का चुनाव नहीं है ये मद्द्य प्रदेश और मंडला के बविश्य का चुनाव है प्रियंका गांधी का जूटा व्यान और लालच की बातें सोभा नहीं देती हम नर्वदा के किनारे रहने वाले लोग बहुत भूख की चिंता नहीं करते हैं हम सम्मान की चिंता पहले करते हैं और इसलिए जूटी बातें कभी भी हमारे आदिवासी बंदू को रास नहीं आत प्रियंका गांधी जब तक रैली के लिए मंडला पहुचती इससे पहले ही PFI के खिलाफ जाच एजंसियों के एक्शन पर दिग्विजे सिंग के बयान से मद्द प्रदेश का सियासी पारा गर्मा जुका था बीजेपी दिग्विजे सिंग के बयान पर प्रियंका से कॉंग्रेस के स्टेंड पूछने लगी शिवराज सिंग चोहान से गिरेडाच सिंग तक बीजेपी के तमाम नेता कॉंग्रेस को कोसने लगे मैं प्रियंका जी से सवाल पूछना चाहता हूँ आपकी पारिटी के नेता पूट्ब मुक्वंत्री दिग्विजे सिंग पी एफ आई पर कारवाई का विरोध कर रहे हैं पी एफ आई टेरिर फंड़न करती है आतंगवादी गत्विजियों में लिप्त है बेन लगा हुआ है देश की दुस्मन है और उस पर कारवाई अगर होती है तो दिग्विजे सिंग विरोध करते है कि यह कॉंग्रेस के स्टेंड है आतंगवादीों को महमा मंडित करना सर्जिकल स्ट्राइक का विरोध करना पी एफ आई पर कारवाई का विरोध करना दिख्विजे बाबु जिन्दगी भर आप तो उगरवादी आतंक वादियों का ही समर्थन किया है मुझे याद है बाटला हाउस आपकी नेत्री आंसु बाहर रहे थे आप आजमगर पहुँच गए थे आप उशामा जी कहते हैं इसलिए आपके मुझे ये बातें अच्छी नहीं लगती है आप तो जिन्दगी भर आपकी पाटी ने तुष्टी करन ही की है और आज भी तुष्टी करन ही कर रहे खाला की बायान पर मचे बबाल के बाद दिगविजय सिंग के सफाई भी आई ट्वीट के सरीए दिगविजय सिंग ने ना सिर्फ आतंकी कतविदियों का विरोध किया बलकि पियाफ़ाई के खिलाफ कारवाई के वखालत भी की लेकिन तीर कमान से निकल चुका था बीजेपी को कॉंग्रियस के खिलाफ निशाना मिल गया MP में पंजे का पर्चम लहरा ने निकली प्रियंका गांधी को घेरने का बाहाना मिल गया विपिन श्रवास्तव भोपाल